Hello students, तो जैसा कि इस क्वेश्चन के अंदर आपको दिया हुआ है, एक इलेक्ट्रिक फील्ड है जो E equal to E naught x I by L, तो ये एक्स डायरेक्शन में है और यहाँ पर एक स्पेस आपको रीजन इंक्लोज किया गया है x equal to zero to a, y equal to zero to a, z equal to zero to a, और यहाँ पर ओके ए का वैल्यू दिया हुआ है वन सेंटीमीटर और L equal to two centimetre और ई नॉट की वैल्यू दी है five into ten to power three newton per coulomb. तो ये देखिए यहाँ पर पहले मैं इलेक्ट्रिक फील्ड बता देता हूँ आपको। E is nothing but E naught x upon L into I, ये आई डायरेक्शन में है और यहाँ आपको रीजन दिया हुआ है ये एक्स डायरेक्शन, ये वाई डायरेक्शन और ये जेड डायरेक्शन, और यहाँ पर मैं इसको नाम देता हूँ A B C D E F O H। और चलिए शुरू करते हैं। ई नॉट की वैल्यू दी है यहाँ पर आपको five into ten to power three newton per coulomb, L equal to दिया हुआ है two centimetre, that is nothing but two into ten to power minus two metre, और ए का वैल्यू दिया हुआ है one centimetre, that's equal to one into ten to power minus two metre. तो यहाँ पर जो फार्मूला लगाएंगे वो होगा आपका phi is nothing but E dot D S for close surface area and that is equal to Q upon epsilon naught, where Q is the amount of charge enclosed by the region. तो सबसे पहले मैं phi को कैलकुलेट करना चाहूँगा, ये होगा E dot D S, और इसको जब हम एक्सपेंड करेंगे तो E dot D S area ले लो ए बी सी डी के लिए, फिर E dot D S area लेंगे, उसके सामने वाला ले लो E F H O, फिर E dot D S, area ऊपर वाला लो ए बी एफ ई, फिर नीचे वाला लेते हैं। देखिए फिगर में देखते जाओ आप लोग, मैंने ऑलरेडी मार्क किया हुआ है। ये होगा सी डी एच ओ, फिर E dot D S, area लेंगे A D E H, A D H E, A D H E और फिर ई डॉट डी एस, और यहाँ एरिया लेंगे आप इसके अपोजिट वाला ये होगा आपका बी सी ओ एफ। तो जो बी सी ओ एफ है इसी को आप देखेंगे ये एक्स वाई प्लेन में होगा। तो एक्स वाई प्लेन में जो एरिया है उसकी डायरेक्शन जो है वो जेड एक्सिस में होगी और इलेक्ट्रिक फील्ड आपका एक्स में है तो नाइन्टी डिग्री, तो E dot D S zero हो जाएगा। सिमिलरली इसके सामने वाला जो ए डी एच ई इसके लिए भी जीरो होगा। अब आप दूसरा एरिया देखेंगे C D H O, C D H O ये एक्स जेड प्लेन है, तो इसकी डायरेक्शन जो होगी इसके नॉर्मल टू the surface वो वाई डायरेक्शन होगी। इलेक्ट्रिक फील्ड एक्स डायरेक्शन में है, एक्स वाई के बीच में नाइन्टी डिग्री एंगल, तो इसके लिए theta equal to ninety degree, तो ई डॉट डी एस की वैल्यू जीरो। सिमिलरली इसके सामने वाला face A B E F, तो ए बी एफ ई के लिए भी सेम सिचुएशन होगी, इसके लिए भी जीरो। अब आप देखेंगे ई एफ एच ओ, जो ई एफ एच ओ है, E F H O, E F O H होना चाहिए, ई एफ ओ एच। तो ई एफ ओ एच के लिए आप देखें तो ये वाई जेड है, तो इसमें जो इसका एरिया का डायरेक्शन होगा वो माइनस एक्स डायरेक्शन में है और electric field plus x direction में है, तो यहाँ पर थीटा की जो वैल्यू होगी वो वन एटी डिग्री होगी। इन सब के लिए नाइन्टी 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 था। और जब ई डॉट डी एस आपका A B C D check करेंगे, इसके लिए आपका जो एस की डायरेक्शन है और जो ई की डायरेक्शन दोनों की सेम, तो थीटा की वैल्यू जीरो होगी। तो यहाँ पे आप देखेंगे थीटा की वैल्यू जीरो होगी, तो इसकी वैल्यू रखेंगे हम यहाँ पे cos zero E naught into x L I, और डी एस बी आई में है तो कॉस A into A, A square, A square और यहाँ पर कोस जीरो और प्लस यहाँ पर E naught x over L into A square cos one eighty. तो जो पहली वैल्यू को रखेंगे बाकी सबकी वैल्यू जीरो हो जाएगी आपकी। तो यहाँ पर E naught two into ten to power five, it is five into ten to power three into x का वैल्यू वन, किसके लिए ए बी सी डी के लिए आप देखें एक्स का वैल्यू ए है और ए के लिए यहाँ पर ये सभी वैल्यू ए हैं, इसकी एज जो है, और यहाँ पर ए का वैल्यू दिया है जो वो वन है, one into ten to power minus two n ten to power minus two लिख लेते हैं upon L two into ten to power minus two, और जो ए स्क्वायर है वो होगा आपका वन का square one into ten to power minus four और वन होगी प्लस, और यहाँ पे आप चेक करेंगे तो five into ten to power three, यहाँ पर कैलकुलेट करने की ज़रूरत ही नहीं है। देखिए इस फेस के लिए x की वैल्यू जो है ये ज़ीरो हो जाएगी और ये वैल्यू ज़ीरो होने की वजह से ये वैल्यू भी ज़ीरो हो जाएगी। तो जो आंसर आता है आपका वो होगा five into ten to power minus four, minus two तो कैंसिल हो जाएगा, minus four plus three minus one over two, इसे लिख सकते हैं फाइव बाई ट्वेंटी जो कि इक्वल टू होगा वन बाई फोर के। और फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन आप देखेंगे, सो फ्रॉम इक्वेशन वन जो फॉर्मूला है उसे लगाएंगे, फाइव इक्वल टू होना चाहिए हमारा Q by epsilon naught implies Q equal to होगा फाइव इंटू एप्सिलॉन not, और यहाँ पर जो फाइव की वैल्यू है that is one by four epsilon naught eight point eight five ten to power minus twelve होता है। तो ये कैंसिल करेंगे तो आएगा two point two two five, round off करेंगे तो two point two ten to power minus twelve, और देयरफॉर क्यू की वैल्यू आप लिखेंगे two point two into ten to power minus twelve coulomb. So this is the solution of your question and now we will proceed to the next question.